Meri Sanak chapter 129 to 130। अब तक आप लोगों ने पढ़ा और ऐसा ही हाल कुछ मन्नत का भी था। मन्नत के सामने भी ऐसा नज़ारा पहली बार आया था। पहली बार मन्नत ने औरतों का बाजार देखा था जिसमें लड़कियों को भेड़ बकरी की तरह बचा और खरीदा जा रहा था और अगर प्रेम सही समय पर आकर उसे नहीं बचता तो शायद उसकी भी बोली लग चुकी होती। मन्नत भी अंदर से बहुत ज्यादा सहमी हुई थी। मन्नत की आंखों के सामने बार बार वही दृश्य आ रहे थे। अब आगे और तभी मन्नत को दरवाजा खोलने की आवाज आती है और मन्नत अंदर तक सहम जाती है और ऐसा ही हाल कुछ नैना का भी होता है। जब नैना के कानों में दरवाजा खुलने की आवाज आती है तो नैना और भी कसकर मन्नत को पकड़ लेती है और दोनों अपनी डरी सहमी नजरों से दरवाजे की तरफ देखने लगते हैं। लेकिन जब उनकी नज़र प्रेम पर जाती है तो जैसे उनका डर पल में गायब हो जाता है। मन्नत और नैना दोनों ही प्रेम की तरफ भागती है और प्रेम के सीने से जा लगते हैं। प्रेम भी दोनों को अपने सीने में छुपा लेता है, लेकिन तभी विजय नैना का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचता है और अपने सीने से लगा लेता है, जिससे नैना एक पल के लिए तो डर जाती है, लेकिन विजय की बाहों का एहसास होते ही उसके सीने में समा जाते हैं। प्रेम अपनी सर्द निगाहों से विजय को देखा है तो विजय भी अपनी आंखों के इशारे से प्रेम को घूरते हुए देखा है, जैसे आंखों से ही कह रहा हो, क्या है बीवी है मेरी, तू अपनी वाली पर ध्यान दे। प्रेम भी आंखों से घूरते हुए ही जवाब देता है, तुझे तो मैं बाद में देखता हूँ। विजय भी बेपरवाही से अपनी आंखों को रोल करते हुए नैना को अपनी गोद में उठा लेता है और फिर वहां से ले जाता है। प्रेम भी मन्नत के सर को सहलाते हुए मन्नत को कंफर्टेबल करने लगता है। मन्नत अपने सर को प्रेम के सीने में छुपाए खड़ी थी तो प्रेम अपने दोनों हाथों से मन्नत के चेहरे को पढ़कर थोड़ा सा खुद से दूर करता है और फिर मन्नत के चेहरे को ऊपर करके उसे देखा है। इन कुछ घंटे में मन्नत बहुत रोई थी और इसी वजह से मन्नत की आंखों में लालिमा छाई हुई थी और अभी भी मन्नत की आंखें हल्की नम थी और डर से मन्नत के होंठ कांप पर रहे थे। और मन्नत ने जो डांस करते समय कपड़े पहने हुए थे उसी समय प्रेम वहां पर आ गया था और मन्नत को वहां से विजय के साथ होटल भिजवा दिया था। तो मन्नत ने अभी तक अपने कपड़े भी नहीं बदले थे, बस ऊपर से एक शॉल डाला हुआ था। लालिमा से छाई आंखें जो हल्की नम थी और ऊपर से कांपते हुए हॉट मन्नत की खूबसूरती को और भी ज्यादा बढ़ा रहे थे और प्रेम तो मन्नत को एक महीने बाद मिल रहा था, इसीलिए प्रेम अपने आप को कंट्रोल ना करते हुए सीधा मन्नत के होठों पर अपने होठ रख देता है और बहुत ही शिद्दत से मन्नत के होठों को चूमने लगता है। प्रेम अपने वन महीने की प्यास को मन्नत के होठों के रस को पीकर बुझा रहा था। और मन्नत जो अपने प्यार को पाकर उसमें खो गई थी धीरे धीरे प्रेम की किस में इन्वॉल्व होने लगती है और खुद ब खुद मन्नत के हाथ प्रेम के सीने से होकर उसकी गर्दन में चले जाते हैं। वक्त के साथ दोनों का ही जुनून एक दूसरे के लिए बढ़ने लगता है और दोनों ही शिद्दत से एक दूसरे को बेतहाशा चूमने लगते हैं। प्रेम मन्नत के होठों को चूमते हुए ही मन्नत की शॉल को उसके सीने से हटकर दूर फेंक देता है और फिर मन्नत को पीछे धकेलते हुए बिस्तर पर ले आता है। लेकिन इस बीच में प्रेम ने मन्नत के होठों को एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ता और अपनी किस को बिना ब्रेक किया ही प्रेम मन्नत को बिस्तर पर ले आया था और अब प्रेम मन्नत को अपनी नीचे करके मन्नत के होठों को चूम रहा था। अब प्रेम के हाथ धीरे धीरे मन्नत के पूरे जिस्म को सहलाने लगते हैं। प्रेम के हाथ मन्नत के पेट से होकर उसकी कमर की तरफ चल रहे थे, जिससे प्रेम मन्नत के ब्लाउज के हुक को खोलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन प्रेम को मन्नत के ब्लाउज के हुक मिल नहीं रहे थे क्योंकि मन्नत के ब्लाउज में साइड में एक चैन थी। लेकिन प्रेम को तो मन्नत का मखमल सा जिस्म छूना था, इसीलिए प्रेम को अब उन कपड़ों से इरिटेशन हो रही थी और प्रेम गुस्से में एक ही झटके से मन्नत के ब्लाउज को फाड़ कर दूर फेंक देता है और फिर मन्नत के होठों को छोड़कर मन्नत की एक ब्रेस्ट को अपने मुंह में भर लेता है और दूसरे को अपने हाथ से मसलने लगता है। आज प्रेम के प्यार में एक अलग ही जुनून था और प्रेम का जुनून और शिद्दत मन्नत को दर्द देने लगती है। मन्नत दर्द से करहते हुए, आ एच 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 पतिदेव मुझे दर्द हो रहा है। प्रेम मन्नत के जिस्म में खोए हुए ही मदहोश होकर बोलता है, वाइफी थ्री महीने की तड़प है, थोड़ा तो दर्द पहुंचाएगी ही। और प्रेम के यही शब्द मन्नत को बीती सारी बातें याद दिला देते हैं। प्रेम के ऑफिस में बोली गई प्रेम की सारी बातें और नताशा के साथ प्रेम को इतने करीब देखना और फिर एक महीने तक उससे दूर रहना मन्नत के गुस्से की ज्वालामुखी को भड़का देता है। दूसरी तरफ विजय का कमरा। विजय भी नैना को अपने कमरे में लाने के बाद सीधा उसे अपने बिस्तर पर ले आया था। नैना को बिस्तर पर लेटकर विजय नैना के ऊपर आते हुए प्यार से नैना के गालों को सहलाता है। विजय नैना दोनों ही एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे और फिर विजय की नज़र नैना के होठों पर जाती है और विजय धीरे से नैना के होठों को अपने होठों में भर लेता है। विजय नैना के होठों को बहुत ही प्यार से चूमने लगता है और नैना के पूरे जिस्म को अपने हाथों से सहलाने लगता है। आज नैना भी विजय को नहीं रोक रही थी, जैसे नैना खुद चाहती थी कि विजय उसके करीब आए। बीते हादसे से नैना बहुत ज्यादा घबरा गई थी और इसीलिए बस विजय को अपने करीब चाहती थी। नैना बहुत ज्यादा डरी हुई थी। अब विजय भी धीरे धीरे नैना के जिस्म में मदहोश हो रहा था।
विजय की जीभ नैना की जीभ से उलझी हुई थी और विजय बहुत ही पैशनेट नैना को किस कर रहा था। विजय का एक हाथ अब नैना के टॉप के अंदर जाकर उसके पेट को सहला रहा था और फिर धीरे धीरे विजय नैना के पेट को सहलाते हुए अपने हाथ को ऊपर ले जाने लगता है। नैना विजय की छुअन को अपने जिस्म पर महसूस कर रही थी और नैना भी विजय की छुअन से मदहोश हो रही थी। विजय अपने हाथ को नैना की ब्रेस्ट पर ले जाता है और उसकी ब्रा के ऊपर से ही नैना की ब्रेस्ट को सहलाने लगता है। नैना का टॉप उसके गले तक पहुंच गया था। विजय नैना के होठों को छोड़कर उसकी क्लीवेज को चूमने लगता है। विजय के नैना के होठों को रिहा करने पर नैना थोड़ी गहरी सांस ले रही थी क्योंकि विजय की किस इतनी इंटेंस थी कि नैना की सांस थमने लगी थी। विजय नैना के सीने को चूम रहा था लेकिन बार बार नैना का टॉप बीच में आ जाता था। विजय इरिटेट होकर एक ही झटके में नैना के टॉप को निकाल देता है और फिर विजय पूरी तरह से नैना के ऊपर जाकर नैना के सीन और उसकी क्लीवेज को चूमने लगता है। विजय नैना की ब्रा की सटेप भी उसके कंधे से नीचे सरका देता है। विजय के होठों की छुअन नैना के जिस्म में सरहन पैदा कर रही थी। नैना को अपने जिस्म में अजीब सी गर्मी महसूस होने लगती है और उसकी माथे पर पसीने की बूंदें आने लगते हैं। विजय नैना को एकदम से पलट देता है और नैना की गोरी पीठ पर अपने होठ रख देता है। नैना बेडशीट को अपनी मुट्ठी में भर लेती है। विजय नैना की ब्रा के हुक को खोलकर नैना की पूरी पीठ पर बेतहाशा चूमने लगता है और अब विजय धीरे धीरे एग्रेसिव और वाइल्ड हो रहा था और जो अब तक विजय सॉफ्ट सॉफ्ट किस कर रहा था अब एग्रेसिव होकर बाइट करने लगा था और अब विजय से कंट्रोल नहीं होता। विजय नैना से थोड़ा दूर होता है और अपनी शर्ट को पकड़कर खींच देता है, जिससे विजय की शर्ट के सारे बटन टूट जाते हैं और विजय अपनी शर्ट को उतार कर फेंक देता है और फिर नैना के ऊपर झुककर नैना को एक झटके से सीधा करता है और नैना की ब्रा को पकड़कर दूर फेंक देता है। विजय नैना की एक ब्रेस्ट को अपने हाथ में भरकर मसलने लगता है और दूसरी ब्रेस्ट को अपने मुंह में ले लेता है। नैना दर्द से अपनी दोनों आंखों को कसकर बंद कर लेती है और नैना का एक हाथ विजय के कंधे को जकड़ लेता है और दूसरे हाथ से नैना बेडशीट को मुट्ठी में भर लेती है। विजय नैना की ब्रेस्ट को मुंह में लेकर शिद्दत से उसे शक करने लगता है और फिर वाइल्ड होते हुए नैना की ब्रेस्ट को अपने दांतों में दबा लेता है, जिससे नैना की सिसकियां निकलने लगते हैं। विजय ने थोड़ी ही देर में नैना की दोनों ब्रेस्ट को एकदम लाल कर दिया था और अब नैना को अपनी ब्रेस्ट में बहुत दर्द हो रहा था। विजय अपनी जीभ से मन्नत के पेट को लिक करते हुए नीचे की तरफ बढ़ने लगता है और अब विजय नैना की जीन्स को उतारने लगता है और ये महसूस करते ही नैना जो अब तक आंखें बंद करके विजय को महसूस कर रही थी झट से अपनी आंखें खोल देती है और विजय के हाथों को पकड़ लेती है। नैना के रोकने पर विजय अपना सर उठाकर नैना को देखता है तो नैना आंखों के इशारे से ही ना में सर हिला देती है। विजय नैना को इग्नोर करके उसके हाथ को हटाता है और फिर नैना की जीन्स को उतार देता है।
और अब नैना को बहुत ज़्यादा शर्म आ रही थी। नैना अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़कर खुद में ही समेटने लगती है। विजय नैना की हालत समझ रहा था तो विजय नैना से थोड़ा दूर होता है और साइड टेबल लैंप पर रखे रिमोट को उठता है और रूम की सारी लाइट बंद कर देता है। और अब कमरे में सिर्फ एक येलो कलर के नाइट बल्ब की ही रोशनी थी जिसमें नैना का खूबसूरत बदन सोने की तरह चमक रहा था। विजय वापस से नैना के ऊपर आते हुए नैना के पेट को चूमने लगता है और विजय के हाथ नैना की थाई को सहला रहे थे। विजय नैना के पेट को चूमते हुए नीचे की तरफ बढ़ने लगता है और फिर और विजय नैना की पैंटी को उतारने लगता है तो नैना डरकर विजय के हाथ पकड़ लेती है और उठकर बैठ जाती है। प्लीज अभी नहीं। विजय का जिस्म इस वक्त बहुत ही ज्यादा सख्त हो चुका था और विजय बिल्कुल मदहोश था नैना के जिस्म में और नैना का इस समय इनकार करना विजय के लिए एक आजमाइश था। विजय मदहोशी में नैना के गाल पर हाथ रखकर बहुत ही प्यार से नैना की गर्दन को चूमते हुए बोलता है, रिलैक्स, आज नहीं तो कल ये होना ही है तो आज हो जाने दो। नैना अपने गाल पर विजय के हाथ पर हाथ रखकर बोलती है, please don't, I am not ready. और तभी नैना की एक दर्द भरी आहवा निकल जाती है। ए, क्योंकि विजय ने गुस्से में नैना की गर्दन पर बहुत जोर से बाइट किया था। विजय नैना को पीछे की तरफ धकेल कर उसके ऊपर आते हुए बहुत ही सर्द आवाज में बोलता है, not today, I want you जान very badly and relax, it will be a little painful in the beginning, then everything will be fine. Naina request भारी नजरों से विजय को देखती हुई बोलती है, please no, I am scared. और अब विजय के सब्र का बांध टूट जाता है। विजय गुस्से में नैना की पेंटिंग को पकड़ कर फाड़ कर फेंक देता है और गुस्से में बहुत ही सर्द आवाज में बोलता है, नो I want you. और अब नैना भी समझ जाती है कि रिक्वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि अब विजय नहीं रुकेगा। इसीलिए नैना खुद को तैयार करते हुए अपनी आंखें बंद कर लेती है और फिर खुद को विजय के हवाले करते हुए बेडशीट को कसकर पकड़ लेती है और फिर विजय नैना से दूर होते हुए अपने सारे कपड़े उतार कर फेंक देता है। और फिर विजय नैना के पैरों को पकड़कर उन्हें खोलते हुए नैना के ऊपर आता है। विजय अपने होंठ नैना के पेट पर रख देता है और फिर धीरे धीरे नैना के पेट को चूमते हुए ऊपर आता है। विजय नैना की ब्रेस्ट को वापस से मुंह में लेकर शक करते हुए नैना के दोनों हाथों को पकड़ता है जिससे नैना ने कसकर बेडशीट को पकड़ रखा था। विजय नैना की मुट्ठियों को खोलते हुए नैना की उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाकर नैना के हाथ को कसकर पकड़ लेता है और फिर विजय मदहोशी में नैना के होठों के करीब आकर बोलता है, बस थोड़ा सा दर्द होगा फिर तुम्हें भी अच्छा लगेगा। और इतना बोलकर विजय नैना के होठों पर अपने होठ रख देता है और धीरे धीरे नैना में शामिल होने लगता है।
जिससे नैना को बहुत दर्द होता है और नैना दर्द से झटपट आने लगती है। नैना की आंखें आंसुओं से भर जाती है और नैना का चेहरा भी दर्द से लाल हो जाता है। विजय ने नैना को पूरी तरह से अपनी आगोश में ले रखा था, जिससे नैना हिल भी नहीं पा रही थी। पूरी तरह से नैना में सामने के बाद विजय रुक जाता है और नैना के होठों को बहुत ही प्यार से चूमने लगता है और धीरे धीरे नैना के कमर को भी सहलाने लगता है। नैना जो विजय के शामिल होने पर दर्द से तड़प उठी थी, विजय के सहलाने पर थोड़ा शांत होती है और जब विजय को लगता है कि नैना अब शांत हो गई है तो विजय धीरे धीरे अपनी मूवमेंट शुरू कर देता है। विजय और नैना दोनों का ही आज फर्स्ट टाइम था। विजय अपने फर्स्ट टाइम को बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करके एक्साइटेड हो रहा था और धीरे धीरे एग्रेसिव होता जा रहा था। लेकिन फर्स्ट टाइम होने की वजह से नैना को बहुत पेन हो रहा था, उसके लिए सब कुछ पेनफुल था। दूसरी तरफ प्रेम का कमरा। मन्नत प्रेम के कंधे पर हाथ रखकर प्रेम को खुद से दूर करने लगती है और ये बात प्रेम को भी थोड़ी अजीब लगती है, इसीलिए प्रेम मन्नत से थोड़ा दूर होकर उससे पूछता है, क्या हुआ वाइफी, तुम ठीक हो? मन्नत गुस्से में बोलती है, दूर रहिए मुझे मुझे आपसे ना तो कोई बात करनी है और ना ही कोई वास्ता रखना है। मन्नत की बात सुनकर प्रेम की नजरें सर्द हो जाती हैं। प्रेम मन्नत में नैना के दोनों हाथों को पकड़कर बेड में दबाते हुए बोलता है, दूर रहूं और वो भी तुमसे, ऐसा तो कभी नहीं होगा। मन्नत भी प्रेम की आंखों में गुस्से से देखते हुए बोलती है, क्यों क्यों नहीं होगा, लड़कियों की कमी है आपके पास, अगर आपके जिस्म में इतनी ही आग लगी है तो कहीं और जाकर बुझाए, लेकिन मुझसे दूर रहिए। प्रेम की पकड़ गुस्से में मन्नत की कलाई पर और भी ज्यादा काश जाती है। मन्नत दर्द से करहते हुए बोलती है, आ क्या कर रहे हो, दर्द हो रहा है मुझे, मैंने कहा छोड़िए मुझे, भूलो मत, पति हूँ तुम्हारा, और रही बात मेरे जिस्म के आग की तो वो भी तुम ही बुझा होगी। प्रेम मन्नत का एक हाथ छोड़कर उसकी ब्रेस्ट को मसलते हुए बोलता है, ये जिस्म मेरा है और इस जिस्म की भूख अगर मेरे अंदर होगी तो मैं बुझाऊंगा और तुम मुझे रोक नहीं सकती और ना ही मना कर सकती हो। प्रेम की बात सुनकर मन्नत की आंखों में नमी आ जाती है। मन्नत भरे गले से बोलता है, सही कहते हैं रीडर आपके बारे में, आपको मुझसे प्यार कभी था ही नहीं, आप सिर्फ मेरे जिस्म से प्यार करते हैं, मुझे नहीं। आपको भी सिर्फ मेरी खूबसूरती दिखाई दी, मैं नहीं। प्रेम गुस्से में मन्नत के जबड़े को पकड़कर बोलता है, मैं तुम्हारे लिए चाहे जो कर लूं, रीडर को हमेशा गलत ही लगता हूँ और मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं। इनफैक्ट मुझे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं जो हूँ जैसा हूँ तुम्हारे सामने हूँ और तुम्हें अपनी पूरी जिंदगी मेरे साथ ही बितानी है, मेरे घर में, मेरे कमरे में, मेरे बिस्तर पर। तो ये बात अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लो। और आज तो मुझे रोकने की कोशिश की है, आइंदा से मुझे रोकने की कोशिश कभी मत करना। इतना बोलकर प्रेम वापस से मन्नत के होठों पर झुकने लगता है, लेकिन मन्नत अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लेती है और इस बात से प्रेम को और भी ज्यादा गुस्सा आता है। प्रेम गुस्से में मन्नत के चेहरे को पकड़ता है और उसे किस करने की कोशिश करता है, लेकिन मन्नत अपना पूरा जोर लगाकर प्रेम को धक्का दे देती है। प्रेम जिसकी पकड़ अभी मन्नत पर ढीली थी, मन्नत के इस तरह धक्का देने से बैट से नीचे गिर जाता है और ये होते ही मन्नत का दिल धक से रह जाता है, क्योंकि मन्नत जानती थी अब क्या होने वाला है। Radhe Radhe. Follow for next part. Bye bye.